Welcome to NET JRF mind. हम बात कर रहे थे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की, जिसमें हमने लास्ट क्लास में देखा था संविधान के 25 भागों को, कौन सा भाग किससे रिलेटेड है, कहीं भी क्वेश्चन एग्जाम में हमें मिल जाता है और ये काफ़ी इम्पोर्टेंट होता है। ठीक है, हमारे संविधान में वर्तमान में 448 आर्टिकल्स हैं, 12 अनुसूचियां हैं, 5 अपेंडिक्स हैं और अभी तक हमारे संविधान में 104 संविधान संशोधन हो चुके हैं। ठीक है, तो लास्ट क्लास में हमने संविधान के 25 पार्ट देखे थे, 25 भाग देख चुके हैं और आज देखने वाले हैं हम अपने संविधान की जो 12 अनुसूचियां हैं, 12 शेड्यूल्स हैं, कौन सा शेड्यूल किससे रिलेटेड है। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर दें, ठीक है, क्योंकि ताकि आने वाली जो इम्पोर्टेंट वीडियो हैं वो आप तक पहुंच पाए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं फिर आज की क्लास। देखिए फ्रेंड्स, हमारे संविधान में टोटल 12 अनुसूचियां हैं। ठीक है, जो पहली शेड्यूल है, शेड्यूल को हिंदी में अनुसूची बोलते हैं। ठीक है, तो फर्स्ट शेड्यूल जो है हमारा वो रिलेटेड है states and UTs. First schedule में हमारे संघ व राज्यों के नाम दिए गए हैं। ठीक है, जो सेकंड शेड्यूल है हमारा, दूसरी अनुसूची, वो सैलरीज से रिलेटेड है, वेतन भत्तों से रिलेटेड है। प्रेसिडेंट की सैलरी हो गई, जितने भी हाई ऑफिसेज हैं ऑफ यूनियन ऑफ इंडिया में, ठीक है, केंद्र सरकार में, तो उनकी जो सैलरी, वेतन भत्ते जो दिए जाते हैं वो दूसरी अनुसूची के तहत दिए जाते हैं। ठीक है, तो सेकंड शेड्यूल जो है वो आपका सैलरी से रिलेटेड है, वेतन से रिलेटेड है, बस आपको इतना याद रखना है। जो थर्ड शेड्यूल है आपका वो रिलेटेड है ओथ से, शपथ से। तो जो भी प्रेसिडेंट हो गया, गवर्नर हो गया, पीएम हो गए, ठीक है, यूनियन मिनिस्टर्स हो गए, सीजेआई हो गए, वो थर्ड शेड्यूल के तहत ही शपथ लेते हैं। ठीक है, थर्ड शेड्यूल आपका किससे रिलेटेड है? ओथ, शपथ से रिलेटेड है। ठीक, जो फोर्थ शेड्यूल है आपका, चौथी अनुसूची, वो राज्यसभा की सीटों के बंटवारे से रिलेटेड है। तो राज्यसभा की सीटों का बंटवारा जो है वो फोर्थ शेड्यूल की अकॉर्ड मतलब आधार पर है। जो फिफ्थ शेड्यूल है आपका, पांचवी अनुसूची, वो रिलेटेड है administration of S C S T. ठीक है, जो एस सी एस टी वाले क्षेत्र हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है आपकी पांचवी अनुसूची। आपकी जो छठी अनुसूची है वो रिलेटेड है administration of S C S T, यानी ट्राइबल एरियाज़ के एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है आपकी छठी अनुसूची। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि हमें यहाँ पर ध्यान रखने होंगे इन चार स्टेट्स के नाम, तो ये स्पेशली इन चार स्टेट्स से ही रिलेटेड है। जो छठी अनुसूची है ना, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जो ट्राइबल एरियाज़ हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन से ये रिलेटेड है स्पेशली। ठीक है, छठी अनुसूची। पांचवी अनुसूची administration of S C S T से, लेकिन छठी अनुसूची इन चार राज्यों के जो ट्राइबल एरियाज़ हैं उनके एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड है, ठीक है। याद रखेंगे आप इनके नाम, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। जो हमारी सातवीं अनुसूची है फ्रेंड्स, ये केंद्र व राज्य के मध्य शक्ति के बंटवारे से रिलेटेड है। सेवन्थ शेड्यूल हमारा division of powers between the union and the states, केंद्र और राज्य के मध्य शक्ति के बंटवारे से रिलेटेड है, ठीक है। तो केंद्र और राज्य के मध्य जो शक्ति का बंटवारा करते हैं, ऐसी तीन लिस्ट होती हैं, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, ठीक है। तो प्रेजेंटली जो यूनियन लिस्ट है, लिस्ट का मतलब क्या होता है यहाँ पर? लिस्ट का मतलब ये है कि यूनियन लिस्ट पर केंद्र सरकार ही कानून बना सकती है, स्टेट लिस्ट पर आपकी राज्य सरकार कानून बनाएगी, और जो कॉन्करेंट लिस्ट है इस पर केंद्र और राज्य दोनों का, सरकारें कानून बना सकती हैं, ठीक है। तो इनमें अपने सब्जेक्ट होते हैं, कानून किस पर बनाया जाएगा। तो जो यूनियन लिस्ट है इसमें हंड्रेड सब्जेक्ट हैं प्रेजेंट में, ठीक है। यूनियन लिस्ट में हंड्रेड सब्जेक्ट्स हैं, लेकिन ओरिजिनली जब हमारा संविधान बना था तब इसमें सिर्फ नाइन्टी सेवन सब्जेक्ट थे, ठीक है। स्टेट लिस्ट, स्टेट लिस्ट में अभी सिक्सटी वन सब्जेक्ट हैं टोटल, ओरिजिनली इसमें सिक्सटी सिक्स थे, तो इसमें कम हुए हैं। स्टेट लिस्ट में अभी कम हुए हैं क्योंकि अभी सिक्सटी वन है, पहले सिक्सटी सिक्स थे। कॉन्करेंट लिस्ट में हमारे फिफ्टी टू सब्जेक्ट हैं टोटल, ओरिजिनली इसमें फोर्टी सेवन थे, ठीक है। देखिए सेवन्थ शेड्यूल हो गया हमारा। जो एट शेड्यूल है हमारा, आठवीं अनुसूची, वो रिलेटेड है लैंग्वेज से, भाषा से, ठीक है। तो ओरिजिनली तो फोर्टीन लैंग्वेज थी, बट प्रेजेंटली ट्वेंटी टू लैंग्वेज हैं, ठीक है। तो हमारी जो आठवीं अनुसूची है, जो हमारी आठवीं अनुसूची है वो लैंग्वेज, भाषाओं से रिलेटेड है, ठीक है। जो नौवीं अनुसूची है हमारी, नाइन्थ शेड्यूल, वो लैंड रिफॉर्म, भूमि सुधार से रिलेटेड है। बस आपको इतना ही ये कीवर्ड आप पकड़ लेना, ठीक है। नाइन्थ शेड्यूल हमारा किससे रिलेटेड है? लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड है। और जो नाइन्थ शेड्यूल है इसको फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 के द्वारा जोड़ा गया था, ठीक है। देखिए, for implementation of land reforms after abolitions of zamindari system, तो ये लैंड रिफॉर्म्स जब आप पढ़ते हैं इकोनॉमी में तब आप इस पूरे मामले को समझ पाएंगे। बस अभी के लिए इतना याद रखिए कि फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 में किया गया था, पहला संविधान संशोधन, जिसमें लैंड रिफॉर्म को नाइन्थ शेड्यूल में जोड़ा गया था, ठीक है। और इसमें कुछ ऐसे मैटर्स भी आते हैं जिनको कोर्ट में चैलेंज नहीं किया जा सकता, इसीलिए ये नाइन्थ शेड्यूल जो है सरकार ने बनाई थी, ठीक है। लेकिन अभी जो इसके अंदर मैटर हैं, जो भी सब्जेक्ट हैं, वो जुडिशियल रिव्यू का पार्ट बन चुके हैं, ठीक है। Now it has also come under judicial review. तो ये हो गई हमारी नौवीं अनुसूची, ठीक है।
अभी बात करते हैं दसवीं अनुसूची की, टेंथ शेड्यूल। तो दसवीं अनुसूची जो है वो हमारी रिलेटेड है दल बदल से, एंटी डिफेक्शन लॉ, दल बदल से ये हमारी रिलेटेड है, ठीक है। और ये जो दसवीं अनुसूची है, जो एंटी डिफेक्शन लॉ है, इसको ऐड किया गया था बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा। ये आप याद रखेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स हैं, ठीक है। ये कीवर्ड आपको याद रखना होगा कि बावनवें संविधान संशोधन 1985 के द्वारा क्या ऐड किया गया था। तो दसवीं अनुसूची में जो है ये एंटी डिफेक्शन लॉज, दल बदल से रिलेटेड जो कानून है, ठीक है, वो हमारी दसवीं अनुसूची में है। हमारी जो ग्यारहवीं अनुसूची है फ्रेंड्स, इसको तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा जोड़ा गया था और ये किससे रिलेटेड है? पंचायती राज सिस्टम। तो पंचायती राज सिस्टम को तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा ऐड किया गया ग्यारहवीं अनुसूची में, ठीक है। जो हमारी बारहवीं अनुसूची है वो रिलेटेड है आपकी म्युनिसिपैलिटीज़, नगर पालिका से रिलेटेड है। और बारहवीं अनुसूची को कब जोड़ा गया था? चौहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा, ठीक है। तो ये हमारी टोटल ट्वेल्व शेड्यूल्स थी, बारह अनुसूचियां थी। ये सब आपको याद करना है, इनके कीवर्ड आप पकड़ना, कौन सी अनुसूची किससे रिलेटेड है, ठीक है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.